इस मंच पर उपस्तित हमारे सब आदर्निय, संत महात्मागन, मैं आप लोग सबको पड़ाम करना चाहती हूँ, आपका आशिरवाद हम सब लोगों पर बना रहें, इस मंच पर उपस्तित हमारे मुख्य मंत्री शिभजनलाल जी, निवर्तमान प्रदेश अध्यक्ष मान्यसी जी, सहप्रभारी, हमारी आदर्निय विजया जी, इस मंच के उपर बैठे हुए, हमारे उपमुक्य मंत्री श्रीमती दिया कुमारी जी और प्रेमचन जी बेर्वा, राष्ट्रिय मंत्री अलका जी गूजर, और हमारे सब कारकर्ता पददिकारी बंदू, मेरे सामने बैठे हुए MLA साहिबान, कुछ MP साहिबान, अलग-अलग जिले के सब हमारे कारकर्ता बंदू, उन सब को मैं आज के शुब दिवस पर प्रणाम करती हूँ, आप सब का यहाँ स्वागत करती हूँ. सबसे पहले, मैं हारम हमारे नव नियुक्त प्रदेश अत्यक्ष, शी मदन जी राठोड को बधाई, बहुत सारी बधाई, देना चाहती हूँ, और मैं आप लोग सब से ताली वेजाना चाहती हूँ, जोर से हाथ उपर करके, सब लोग, पीछे तक मुझे मालूम है कि बरसात का मौसम है, मुझे ये भी मालूम है कि आप लोग बहुत देर से इस गर्मी में बैठे हो, तो इन तो दोनों हाथ उपर करके, ताली बजाने में क्या प्रॉब्लम हो रही है, जड़ा बताऊ तो सही, जोर से मदन जी राठो सुपकामनाई देना चाहती हूं, इन्होंने राजस्तान संगठन का एक बहुत महत पूर्न दायत्व सोपा है, उनके हाथ में आया है, साथ में हमारे नए प्रभारी डॉक्टर रादा मोहन जी हमारे बीच में है नहीं आज, उन्होंने बताया था कि मैं नहीं आउंगा, क् मुझे दूसरे काम में जाना था, परंतु हम सब की और से, आप विजया जी उन्ता की बात पहुचाने की बात करोगे, कि हम सब की और से, उनको भी बहुत बहुत सारी शुपकामनाई, इस मंच के माध्यम से आज, याद दिलाना चाहूंगी, और आपके द्वारा में, की ओम जी मातुर, इनको भी हम सब की शुपकामनाय में प्रेशित करना चाहूंगी, जिनकी काबलियत के वज़े से, उनको इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिली है, आदर्निय प्रधान मंत्री, शी नरेंद्र जी मोधी, और हमारे आदर्निय अध्यक्षी जेपी नडड़ा ज चाहती हूं कि मदन जी जैसे संगठन के एक करमठ, सेवा भावी, संसकारी और सरल, इमानदार कार्यकरता को देश के सबसे बड़े प्रदेश राजस्थान की भाजपा की कमान सौपने का काम उन्होंने किया है, मुझे मदन जी पर भरोसा है, और आपने सुना होगा हमारे प्रधान मंत्री जी का अरे सुन नहीं रहे हो तुम लोग, फिर से बोलें, सबका साथ, सबका, विकास, सबका, और सबका, यह जो थीम है, यह मदन जी के हाथ में सौपने का काम उन्होंने किया है, मैं विश्वास करती हूं कि यह थीम को आगे बढ़ाने का काम, वो करेंग और सबको साथ लेकर आगे बढ़ाने का काम एक बहुत मुश्किल काम है, और बहुत सारे लोग फेल भी हुए हैं, परन्तु मैं आपको यह कहना चाहूंगी कि मुझे विश्वास है कि इस काम को आप पूरी तरह से लगकर जमीन पे लाने की कोशिश ही नहीं, परन्तु दायतो निभाने का काम करेंगे, इस अफसर पर मैं हमारे निवर्तमान अध्यक्ष माने सिपी जोशी जी को बधाई भी देना चाहूंगी और हम सब की और से बहुत सारी धरन्यवाद भी देना चाहूंगी, यह मुश्किल काम को उन्होंने कई सालों तक निभाया और सफलत सफलता पूर्वक उसको जमीन पर लाके अपने काम का निर्वहन करने का प्रयास ही नहीं सक्सेस्फुली उसको जमीन पर लाने का काम किया, आपको हम सब की और से बहुत बहुत धन्यवाद, मदन जी ने मेरे साथ काम किया भी है, मैं उनकी कारिशेली को समझती भी हूँ, जानती भी हूँ, यह धैर्यवान और कर्मट कारे करता है, अगर धैर्यवान नहीं होते, तो इतने दिन तक पार्टी के ऊपर विश्वास करकर, मैनत करके, हाथ बटाने का काम नहीं करते, और आज आप राजय सफा के मेंबरी नहीं हो, परंतु उसके साथ साथ, सबसे बड प्रदेश इस देश के, राजस्तान के आज अध्यक्ष भी बन चुके हो, यह उसी धैर्यका काम है, उसी धैर्यका परिणाम है, कि आज इतनी महतवपूर्ण जिम्मेदारी उनको मिली है, राजनीती के अंदर अब में कुछ ये भी, राजनीती का दूसरा नाम जो है न वो है उतार चुड़ाओ ए माराजी हर व्यक्ति को इसी दौर में से घुजरना पड़ता है पर हर व्यक्ति के समक्ष जब इस चीज़ों के बारे में सोचता है तो तीन चीज ध्यान में आने की जरूवत था माराजी यह तीन चीज का बना होता है पद, मद और कद यह तीन चीज है जिसके उपर अपने सब को ध्यान देने की जरुवत है आप सब जानते हैं कि पद और मद यह तो स्थाई है नहीं परन्तो यह की चीज है और वो है कद जो अगर आप अच्छा काम करते हो तो उस काम को लोग याद करते हैं और कद फिर आपके साथ बना ही रहता है मैं इसलिए आपको ध्यान दिलाना चाहूंगी कि यदि पद का मद हो जाता है तो उसका कम तो कद जो होता है वो कम तो ही जाता है कि आज के दौर में यह होता रहता है परन्तु मैं जानती हूं कि वो आपके सामने आज एक ऐसे कारी करता है कि जो कभी पद का मद नहीं करेगा और आप लोगों को सराखों पे लेकर आगे चलाने की बात करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगा ऐसे ही व्यक्ति की हमारे पार्टी को जरूरत थी और आज इसी वज़े से इतनी बाड़ी पार्टी हमारी पार्टी दुनिया के अंदर बनी हैं और इसी वज़े से इतनी बड़ी जिम्मेदारी प्रदेश अध्यक्ष को दी जाती है आपको मालूम है कि मेरे ध्यान में सबसे बड़ा पद जो है वो है जनता की चाहत वो है जनता का प्यार वो है जनता का विश्वास और यह ऐसा पद है जो आपसे कोई नहीं चीन सकता अगर आप जनता के साथ लगोगे अगर आप अपने कार्यकरताओं को साथ लेकर चलोगे तो मैं आपको विश्वास लाना चाहती हूँ कि यह पद पर आप काबिल रहोगे आप रहोगे वहाँ परन्तु इस पद के मद को अपने को नहीं लाने की जरुवत है और कद अपने आप आपके पास आएगा यहां बहुत सारे कार्यकरता बैठे हुए हैं मुझे बहुत सालों से कार्यकरताओं के साथ रहने का मिलने का काम करने का मुका मिला यह मेरा सोभाग्य आज इन सब कार्यकरताओं की वजह से ये तो बहुत कुछ बैटे हैं परंतु बहुत बड़ी संख्या में ऐसे भी हैं जो शायद यहां नहीं है मैं आपको यह याद दिलाना चाहती हूँ कि उन सब की मेहनत की वजह से आज भारती जंता पार्टी की बड़ी पार्टी बन गई है इनका कारण है एक बहुत बड़ा कारण है जो अटल जी बार बार हमको समझाय करते थी कि हमारा कार्य करता वो है जिसने सब कुछ समर्पित कर दिया इस पार्टी को वो संसकारित कार्य करता है यह गुण इनको इनके अंदर एक दिनके अंदर नहीं आया है यह पूरे जीवन खपा बैठे हैं इन्होंने पीडियां गुजार दी क्योंकि बड़े उनके बापा उनके बेटा और बेटे का बेटा यह सब लोग पार्टी के अंदर साथ काम करते रहें इसलिए हमारा कार्य करता धन से नहीं मन से काम करता है और इस पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है यह आंदी में यह तुफान में निस्वार्थ भाव के साथ विचारधारा की मशाल को लेकर आगे बढ़ता जाता है यह है वो भार्टी जंता पार्टी का कार्य करता जिसके उपर हम सब को गर्व है और मुझे गर्व इस बात का है कि मैं भी इस बहुत विशाल परिवार के एक सदस्यब मुझे बनने का एक सोभाग के प्राप्त हुआ है एक बहुत बड़ी बात है यह कार्य करता वो कार्य करता है जिनके साथ शामा प्रशाजी मुकर जी चले थे पंडित दीन द्याल जी चले थे अटल भिहारी वाजबाई जी चले थे अडवानी जी चले थे राजबदा साब चली थी बैरो सिंग जी चले थे और उनके साथ अनन्य लोग थे जिन्होंने इस पार्टी के लिए अपने कार्य करताओं को साथ चलके इस पार्टी को एक वि ज्यादा आप उनको का समय नहीं लेना चाहती हूं, इतना ही दिलाओंगी याद कि ये हमारे पार्टी है, खाली पार्टी नहीं है, ये हमारा परिवार है, हम इस से आगे किसी चीज को नहीं जानते हम इस से पीछे किसी चीज को नहीं जानते हमारे मन में अगर खटका भी आत क्योंकि हम मानते हैं कि इस दुनिया के अंदर सबसे बड़ी हमारी पार्टी है और उस पार्टी को आगे ले जाने का काम हम लगातार हमेशा मिलकर करते रहेंगे आज आपके हाथ में बहुत बड़ा दाइत्व सौपा है मैं जादा समय नहीं लेना चाहती हूं पर इतना ही ज आगे ले जाईए इस परिवार को जोड़िये और इतना याद दिलाओंगी कि इनका कार काल हमको सफल बनाना है क्योंकि आगे समय में कोई भी जूट सब लोग जूटके कोई भी घुट को नहीं एक ही मुख से और संक्ठन की काम्याबी को बनाने में ले जाने में खड़ा क करना चाहती हूं कि बहुत मुश्किल काम है सर कि यह आसान भी नहीं है है बड़े प्यारे सब परंतु आसान नहीं है ना आपके लिए है ना इन के लिए है दोनों मिलकर आगे बैठकर के काम करने में पूरी तरह से काबिल हो जाएंगे इसी विश्वास के साथ मैं आप सब आपको बहुत सारा धन्यवाद बहुत सारा प्रणाम और बहुत सारा प्यार आपको देते हुए जैसे हमेशा करती हूँ आप सब को दिल से लगाकर यही विश्वास करती हूँ कि आपका भला होगा आपकी सफलता रहेगी और आप जहां जाओगे वो इस पार्टी को सफल बनाने में कभी पीछे नहीं रहोगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सब्सक्राइब और एक मेरे साथ जोरदार नारा भारत माता की इजै भाई इस दिन चलेगा यह वाईगा भी इसके बारत माता की अब इसके बाद मेरे को सुना ओ जै जै राजस्थान जै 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 कि बात है कभी-कभी आवाज तो निकलनी चाहिए परसात का मौसम है अच्छा है इन में से आवाज निकलने की जरुवत है बहुत बहुत दन्यवाद सबको